नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस क्लास में हम बात करने वाले हैं PGDCA के अंतर्गत सेकंड सेमेस्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, किसके, प्रैक्टिकल एग्जाम के, उनके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। इसके पहले हमने जो है DCA सेकंड सेमेस्टर के, PGDCA फर्स्ट सेमेस्टर के और DCA फर्स्ट सेमेस्टर, इन सभी के प्रैक्टिकल एग्जाम के बारे में विस्तार से जान लिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में हल कैसे करना वो भी बता दिया, तो उनको आप ज़रूर देख लिया अगर आप उस सेमेस्टर में हो तो, और नहीं हो तो इस सेमेस्टर के एग्जाम के क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत है। आप इन चैनल को और वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको विभिन्न जानकारी, और टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएंगे तो वहाँ से भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। वेबसाइट में आपको मिलेगा पीडीएफ और वीडियो वगैरह सारे कंटेंट यहाँ पे मिल जाएगा। इन सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं एक एक करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। आपको यहाँ मैं तीन सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। कौन कौन से, इंटरनेट एंड वेब डिज़ाइनिंग का, ठीक है, इसके अंतर्गत, और फिर है DTP with page maker and Photoshop. उसके बाद हम बात करेंगे multimedia with Corel Draw, Premiere और साउंड फोर्ज। ये तीनों सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपका सब्जेक्ट टैली है तो उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं अलग से बता दूंगा आपको, आप मुझे मैसेज कर देना टेलीग्राम पे या कमेंट कर देना। और ASP.NET है तो उसके भी मैं अलग से बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना। पर अभी हम बात करेंगे किसकी, इंटरनेट की, DTP की और मल्टीमीडिया विद कोरल की। तो चलिए यहाँ पे पहला जो सब्जेक्ट है इंटरनेट एंड वेब डिज़ाइनिंग, इन सब इन क्वेश्चन को आप नोट करके रखते रहिए ताकि आपको बाद में परेशानी ना हो। तो पहला पूछा है सर्च इंजन क्या है, इसमें कंटेंट को कैसे सर्च करते हैं। सर्च इंजन जो होता है एक प्रकार की वेबसाइट ही होती है। जैसे सर्च इंजन जो होता है वेब पेज के अंतर्गत एक वेबसाइट होती है जो किसी पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को यूज़र तक लाने का काम करती है। जैसे www.google.com क्या है, एक प्रकार का सर्च इंजन है ना। yahoo.com क्या है, सर्च इंजन है। तो आपको सिंपल जो है कहाँ चलना है, देखिए मैं वेब पेज पर ले चलता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे वेब पेज है और वेब पेज में चलने के बाद आप देखोगे तो यहाँ देखिए हम जो है यहाँ चलते हैं। देखिए आपको शुरू में तो कैसे मिलेगा वेब पेज, तो ऐसा गूगल जैसा नहीं मिलेगा, शुरू में मिलेगा आपको न्यू टैब करके बताता हूँ मैं। यहाँ देखिए कंट्रोल टी हमने प्रेस करे, इस प्रकार मिलेगा। आप डायरेक्ट गूगल में सर्च कर सकते हैं, पर यदि नहीं करना है तो आप अलग जो उसमें है मतलब सर्च इंजन उसमें सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लो हमने विकीपीडिया सर्च किए, ये देखिए विकीपीडिया सर्च किए और विकीपीडिया सर्च करने के बाद भी देखिए यहाँ सर्च इंजन आ रहा है। yahoo.com है, ये भी सर्च इंजन है। तो ऐसे आप सर्च इंजन के बारे में समझा सकते हैं और दो चार नाम आप लिख सकते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन है आपका, ठीक है, important question internet and web designing का। दूसरा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है आपका HTML का, ठीक है। HTML programme को जो स्ट्रक्चर है उसको लिखिए, उदाहरण सहित समझाइए। तो देखिए HTML के स्ट्रक्चर, HTML है क्या? HTML एक प्रकार का हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है जिसके थ्रू एक वेब पेज को क्रिएट किया जाता है। इसमें विभिन्न टैग का इस्तेमाल किया जाता है वेब पेज को बनाने के लिए। आप कंप्लीट वीडियो देख लेना इंटरनेट एंड वेब डिज़ाइनिंग का, आपको सारी क्लियरिटी मिल जाएगी। तो यहाँ देखिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या एक जो वेब पेज मैंने अभी आपको बनाकर दिखाया था डीसीए के अंतर्गत। तो देखिए एचटीएमएल का स्ट्रक्चर पहले टैग शुरू होता है, सबसे लास्ट में बंद होता है वही वाला, फिर हेड शुरू हुआ तो वो यहाँ बंद हो गया, काम खत्म। टाइटल शुरू हुआ, टाइटल बंद हो गया, जो काम खत्म हुआ उसका। तो बॉडी शुरू हुआ, बॉडी यहाँ बंद हो गया। एच वन जो है यहाँ शुरू हुआ था, उसका काम कंप्लीट, यहाँ पे वो कंप्लीट। इसको हमने फाइल मेनू में जाकर सेव करे डॉट एच टी एम एल के नाम से, ठीक है। ये स्ट्रक्चर बनाने का तरीका, इसको सेव कर दिए और रन करने के लिए डायरेक्ट हम जो है ब्राउज़र में जाके ओपन कर सकते हैं या इस फाइल की लोकेशन पे जाके हम डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। तो ये दूसरा क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो गया। तीसरा क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्या होता है कि एच टी एम एल में बैकग्राउंड और बैकग्राउंड कलर को कंट्रोल को समझाइए, इसके इसका वर्णन कीजिए। तो एच टी एम एल में ही चलना है। यहाँ देखिए बॉडी के अंतर्गत क्या लिखना है, आप सीधे लिखोगे क्या, बैकग्राउंड, ये देखिए बैकग्राउंड लिखे और यहाँ आप दोगे इमेज का एड्रेस, तो आपके बैकग्राउंड में इमेज आ जाएगी, जैसे यूआरएल दे देते कि नहीं। और अगर आप इसके बदले में क्या लिखते हो, बीजी कलर, बीजी कलर और यहाँ दे देते मान लो अंदर जाकर रेड, तो यहाँ बैकग्राउंड कलर आ जाएगा, बैकग्राउंड इमेज नहीं आएगी, बैकग्राउंड कलर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका कौन सा, ये चौथे तीसरे नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब चौथे नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या हो जाता है कि एच टी एम एल में टेबल टैग को एट्रीब्यूट के साथ समझाना है। तो टेबल टैग को आपको कैसे समझाना है, तो मैं आपको चलता हूँ यहाँ लेकर एच वन के नीचे, तो आपको टेबल को शुरू करना है और नीचे टेबल को बंद करना है। क्या करना है, टेबल को बंद। ये टेबल को स्टार्ट करने की टेक्निक है। फिर टी आर को शुरू करते हैं और टी आर को क्या करते हैं, बंद करते हैं। अब टी आर के अंदर हमको कॉलम या सेल लेना पड़ता है, तो टी डी को शुरू करते हैं और टी डी को बंद करते हैं। तो ऐसे आपको स्ट्रक्चर बना बना के एक टेबल सुंदर सा बनाना है। और एट्रीब्यूट की अगर बात करें तो इसके अंदर हमको एट्रीब्यूट, जैसे हमको इसकी बॉर्डर लेना है तो बॉर्डर हमको कितनी लेना है, जैसे हमको पाँच लेना है तो ले सकते हैं। इसका बीजी कलर क्या लेना है, तो ये होगा इसका एट्रीब्यूट कि भाई बीजी कलर हमको लेना है यहाँ पे रेड, या फिर हम ले लेते हैं येलो। ये देखिए, तो ये बीजी कलर हो जाएगा इसका यहाँ पे। ऐसे हम एट्रीब्यूट और उसके टेबल के स्ट्रक्चर को कंप्लीट समझा सकते हैं यहाँ पे। अब आपका जो पाँचवें नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा वो आपको देखने मिलेगा कि एच टी एम एल जो आपका इंटरनेट एंड वेब डिज़ाइनिंग है उसमें आपको सी एस एस को समझाना, कैस्केडिंग स्टाइल शीट, जो कि एच टी एम एल के जो वेब पेज है उसमें एक बेसिक फॉर्मेटिंग देने का काम करती है। तो इसमें तीन होती है। एच टी एम एल के टैग के अंदर ही अगर हम लिख रहे हैं तो इनलाइन हो जाती है, इसका एग्जाम्पल आप समझा देना। इंटरनल मतलब वेब पेज के अंदर ही अगर हम कोई स्टाइल दे रहे हैं तो इंटरनल, और अगर अलग से कोई डॉट सी एस एस वाली फाइल को लिंक के माध्यम से कॉल कर रहा है, लिंक टैग के माध्यम से, तो वो हो जाती है आपकी एक्सटर्नल सी एस एस। तो ये हो गए हमारे पांच क्वेश्चन किसके, इंटरनेट एंड वेब डिज़ाइनिंग के। अब नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है वो है आपका DTP PGDCA second के अंतर्गत, तो इसके पांच क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पहला क्वेश्चन है, DTP में प्रयोग होने वाले फॉन्ट को समझाइए। तो DTP में प्रयोग होने वाले फॉन्ट हम देखेंगे तो कौन-कौन से फॉन्ट होते हैं। तो चलिए हम चलते हैं एम एस वर्ड में ही, हम पेज मेकर में भी चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो एम एस वर्ड में चलते हैं, हमारे पास में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखने को मिलेंगे। एम एस वर्ड में देखिए इंपॉर्टेंट फॉन्ट देखना है, क्वेश्चन तो हम देखे रहे। फॉन्ट में देखिए यहाँ देखिए आपको देखने मिलेगा, जैसे खंड नाम का जो फॉन्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गूगल का फॉन्ट है। इसको हम एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ बड़ा करके देखो काफ़ी अच्छी बनावट दिखती है, सरकारी फॉन्ट के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो पहला तो हो गया खंड, दिख रहा है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे हिंद नाम का फॉन्ट है, तो हिंद नाम का फॉन्ट भी काफ़ी स्टैंडर्ड है, ये देखिए ध्यान से देखिए यहाँ पे। उसके बाद हम बात करेंगे किसकी, जैसे कलाम है, तो देखिए कलाम जो फॉन्ट है वो भी आपका स्टैंडर्ड देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ और आपको मैं दिखा देता हूँ। जैसे एक होता है आपका रोबोटो, रोबोटो भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉन्ट है, जो आपका गूगल फॉन्ट है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ये काम करता है। इसके अलावा आप देखोगे तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जैसे टाइम्स न्यू रोमन, ये बेसिक फॉन्ट है, एरियल है, ये भी बेसिक फॉन्ट है। तो इन फॉन्ट को आप जो है यहाँ पे समझा सकते हैं। अच्छा, DTP के अंतर्गत देखिए यहाँ पे अलग अलग प्रकार के और फॉन्ट है जो उपयोग किए जाते हैं फ्लैक्स बैनर या फिर पोस्टर बनाने के लिए, ठीक है। एरियल वाले जो फॉन्ट है बेसिक फॉन्ट है, रोबोटो हमने देख लिए। इसके बाद हमने देखे कलाम फॉन्ट है, हिंद फॉन्ट है, इसके अलावा खंड फॉन्ट है। ये सारे फॉन्ट जो है DTP के इंपॉर्टेंट फॉन्ट है जो काफ़ी ज़्यादा उपयोग किए जाते हैं। तो यहाँ आप ध्यान रखना, देखिए एक हमने देखे खंड, ठीक है, एक हमने देखे हिंद, उसके बाद हमने देखे कलाम, ठीक है, उसके बाद हमने रोबोटो देखे, ये चार फॉन्ट तो ये हो गए। उसके बाद हमने एरियल की बात करें, उसके बाद टाइम्स न्यू रोमन की, तो ऐसे आप इन फॉन्ट को समझा सकते हैं विथ उनके स्ट्रक्चर के साथ में। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है DTP का कि जो पेज मेकर है उसमें उपलब्ध टूल को विस्तार से समझाइए। तो कोई दिक्कत नहीं, पेज मेकर को ओपन कर लेना सिंपल। और यहाँ देखिए टूल्स में पहला है आपका पॉइंटर टूल, जिसको ऑब्जेक्ट को मूव करने सेलेक्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। टेक्स्ट को टाइप करना, टेक्स्ट को एडिट करना तो टेक्स्ट टूल, रोटेट करना है किसी भी ऑब्जेक्ट को कहीं भी तो उसके लिए रोटेट टूल, और इमेज को पिक्चर बॉक्स के अंदर काटना है तो ये आपका क्रॉप टूल। लाइन ड्रॉ करने के लिए आपको फ्लेक्सिबल लाइन होती है और एक कांस्टेंट लाइन, कांस्टेंट लाइन आपकी पर्टिकुलर एंगल में खींची जाती है। और शेप होते हैं रेक्टेंगल, इलिप्स और पॉलीगॉन। इसी प्रकार फ्रेम टूल होते हैं रेक्टेंगल, इलिप्स और फ्रेम। इसके बाद जो होता है आपका हैंड टूल होता है जो इधर उधर मूव करता है, और जो पेन मतलब आपका जो जूम टूल होता है बड़ा छोटा करता है। तो ये हो गया आपके पेज मेकर के इम्पोर्टेंट जो टूल्स होते हैं। तीसरे नंबर का जो होता है आपका इमेज, देखिए यहाँ पे टेक्स्ट और पिक्चर को कैसे इंपोर्ट करते हैं पेज मेकर में, तो कोई दिक्कत नहीं, हम अभी करे थे एक बार, यहाँ से हम इसको हटा देते हैं यहाँ से। अब देखिए टेक्स्ट को इंपोर्ट करना तो पहले नोटपैड की फाइल बनी होना चाहिए। फाइल मेनू में चलें, यहाँ चलें हम इंपोर्ट में, देखिए इंपोर्ट यहाँ लिखा होता है प्लेस के नाम से। जैसे हमने प्लेस करे तो आप देखो यहाँ पे हमारे सामने, चलिए पहले पिक्चर ले आते। पिक्चर को लाने के लिए भी प्लेस करना होता है और टेक्स्ट को लाने के लिए भी प्लेस। तो प्लेस जैसे ही करे तो पिक्चर को सेलेक्ट करोगे तो पिक्चर आ जाएगी। देखिए यहाँ पे पिक्चर हमने सेलेक्ट करे और यहाँ हमारी जो है ड्रॉ करते समय पिक्चर आ जाएगी। पर यदि हम चाहते टेक्स्ट लाएँ तो उसके लिए हम फाइल मेनू में जाएंगे, प्लेस में ही जाएंगे और हमको डेस्कटॉप पे एक फ़ाइल मिलेगी जिसका नाम है टेक्स्ट फाइल। क्या नाम है? टेक्स्ट फाइल। ये देखिए ओपन, और यहाँ लाकर हम सिंपल क्लिक करेंगे। ये हो गया आपका क्या, टेक्स्ट को लाना। चौथा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा, how to use auto flow in page maker, यानी पेज मेकर में ऑटो फ्लो ऑप्शन का उपयोग कैसे किया जाता है। तो कोई दिक्कत नहीं, तो चलिए हम उपयोग करते हैं। फाइल में जाएंगे, प्लेस में जाएंगे और वही टेक्स्ट फाइल को लेकर आएंगे। इंपोर्ट करना है मतलब टेक्स्ट को। जब हम टेक्स्ट को इंपोर्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है एक डैश डैश का निशान और जो आपका एंगल दिख रहा है। तो हम सिंपल क्लिक करेंगे तो ये फ्लो कहलाएगा, सिंपल फ्लो ऐसे। तो डाउन तक जाएगा, देखिए यहाँ पर रेड बटन आ गई। पर यदि हम चाहते हैं कि हमको इंपोर्ट करना कैसे, आ, सिंपल नहीं करना, मतलब सिंपल ना करके हम सेमी ऑटो फ्लो करना चाहते हैं, तो सेमी ऑटो फ्लो करने के लिए कीबोर्ड से शिफ्ट बटन दबाएंगे। तो देखिए यहाँ आइकॉन चेंज हो गया। सेमी ऑटो फ्लो करने से फ़ायदा है कि आप जो आपका टेक्स्ट है वो इसी में है, ना कि नीचे रेड लाइन में है। तो आप राइट क्लिक करके इंसर्ट पेज कर लो और दूसरे पेज में जाएंगे तो फिर शिफ्ट के साथ क्लिक करोगे, देखिए फिर से रेड बटन नहीं आ रही। तो ये कब तक करते रहोगे, जब तक कि टेक्स्ट ना आ जाए। पर हम ऐसा नहीं करते, हम करेंगे ऑटो फ्लो। ऑटो फ्लो कैसे करेंगे? ऑटो फ्लो मतलब कंप्लीट ऑटो फ्लो। प्लेस में जाएंगे और यहाँ से हम टेक्स्ट फाइल को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ से हमने टेक्स्ट फाइल को क्या करें, ये देखिए, और यहाँ पे हमने करे ओपन और शिफ्ट ना करके हम करेंगे अब कंट्रोल। कंट्रोल जैसे करें देखिए पाँच पेज तक खुद ब खुद आ गया। तो इसे बोलते हैं ऑटो फ्लो। तो इस प्रकार इसका उपयोग आप कर लेना। पांचवा क्वेश्चन क्या बोलता है DTP का, कि जो फोटोशॉप में उपलब्ध किन्हीं चार टूल को समझाइए विस्तार से। तो कोई दिक्कत नहीं, हमने चार क्या, हम तो पूरे पढ़ लेंगे। तो यहाँ फोटोशॉप में हमारे पास में बहुत सारे टूल होते हैं। पहला होता है मूव टूल, किसी भी लेयर को या ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए मूव टूल या सेलेक्ट करने के लिए मूव टूल। आपको पर्टिकुलर भाग को सेलेक्ट करना है तो आप देखिए यहाँ पे मार्क्यू टूल, मार्किंग करने के लिए अलग अलग प्रकार के मार्क होते हैं, देखिए चार। लेसो टूल, मर्जी से सेलेक्ट करने के लिए लेसो टूल, इमेज को क्रॉप करने के लिए क्रॉप टूल होता है, इनका उपयोग करके आप बता देना। इसके अलावा आई ड्रॉपर टूल होता है, देखिए फ्रेम टूल, मैजिक टूल है, ये देखिए ब्रश लाने के लिए ब्रश टूल, पेंसिल टूल। यहाँ इसके अलावा आप देखोगे तो आपको हिस्ट्री दिखती है, history brush tool. Colour fill करना है तो ग्रेडियंट कलर और पेंट बकेट। आपको इमेज में रिपेयरिंग करना है या फिर यहाँ पे रिपेयरिंग करना तो इन टूल का उपयोग किया जाता है। किसी पर्टिकुलर भाग को हटाना इरेजर टूल, टेक्स्ट को टाइप करना तो टेक्स्ट टूल है, शेप लाना शेप टूल है। इन सभी टूल में से आप किन्हीं चार या पांच टूल को विस्तार से समझा सकते हैं।
नेक्स्ट आपको ये DTP के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है वो देखने को मिलता है आपको मल्टीमीडिया विद कोरल, साथ ही आपको प्रीमियर देखने को मिल जाता है, साथ ही आपको साउंड फोर्ज देखने को मिल जाता है। तो इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। इसका भी कंप्लीट वीडियो आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में और साथ ही वेबसाइट में भी मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पे, तो वहाँ से आप देख लेना। हालांकि आप चैनल जिसमें आप अभी वीडियो देख पा रहे हैं इसको आप Subscribe कर ले और बेल आइकॉन को क्लिक कर ले ताकि आने वाली जितनी भी वीडियो है वो आपको मिल जाए। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं मल्टीमीडिया विद कोरल, प्रीमियर और साउंड फोर्ज में। कोरल ड्रा में विभिन्न फिल टूल को समझाइए। तो कोरल ड्रॉ का कंप्लीट वीडियो मिल जाएगा आपको और साथ ही कंप्लीट वीडियो के साथ साथ आपको हर एक टॉपिक के वीडियो अलग अलग मैंने डाल रखा हूँ। तो कोरल ड्रा में हम चलेंगे तो यहाँ चलिए पहले फोटोशॉप को बंद कर देते हैं। यहाँ हम कोरल ड्रा में चलते हैं। ये देखिए हमने ये बंद करे और हम चल लेते हैं कोरल ड्रा के अंतर्गत। कोरल ड्रा में जब आप जाओगे तो यहाँ आपको जो है विभिन्न फिल टूल देखने को मिलेंगे। फिल टूल क्या होते हैं, किसी भी पर्टिकुलर भाग में कलर अगर फिल करना है तो उसके लिए फिल टूल होते हैं। कहाँ पे, टूल बॉक्स में जब जाओगे तो यहाँ देखिए interactive fill, smart fill, meshed fill. तो इंटरेक्टिव फिल टूल में ही आपको मिलेगा नन। उसके अलावा आप देखिए यूनिफॉर्म फिल टूल, आपको मिलेगा फाउंटेन फिल टूल, फिर मिलेगा आपको वेक्टर पैटर्न, फिर मिलेगा आपको बिटमैप पैटर्न, फिर आपको मिलेगा हैच फिल, लास्ट ने, नेक्स्ट मिलेगा टू कलर और उसके बाद हमको मिलेगा टेक्सचर और फिर मिलेगा पोस्ट स्क्रिप्ट। तो इनमें से आप जो है पर्टिकुलर किसी किसी को समझा सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए यूनिफॉर्म में आप जो कलर सेलेक्ट करोगे वो कलर आपका यहाँ फिल हो जाएगा। और उसके अलावा देखिए फाउंटेन में आपके दो कलर सेलेक्ट हो गए। देखिए एक तो वाइट कलर हो गया और एक हो गया आपका ये वाला कलर। तो इसको आप जिस दिशा में आप घुमाना चाहे, जैसे आपको फिल करना वो आप कर सकते हैं। इसके साथ ही आप देखिए यहाँ से आप चलोगे तो यहाँ आपको मिलेगा, देखिए यहाँ नौ कोई भी कैटेगरी नहीं है अवेलेबल और आप ला सकते हैं। इसके साथ ही आप देखिए यहाँ से आप जो है इसमें भी आप ला सकते हैं बहुत सारी चीज़ें। तो अलग अलग प्रकार से फिल ऑप्शन है वो आप समझा सकते हैं। ऐसे ही स्मार्ट फिल है अलग अलग कैटेगरी में, जैसे हम कोई शेप बनाते हैं। ये देखिए हमने एक ये शेप बनाए और शेप बनाने के बाद हम जो है इसमें क्या करते हैं, इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं। सॉरी डुप्लीकेट ना करके हम जो है ये देखिए ये करें हमने और इसमें हमने जो सर्कल दिख रहा है सर्कल को उठा के क्या कर दिए यहाँ बीचों बीच, यहाँ, हाँ यहीं रहने दो। उसके बाद हम जो है इसका डुप्लीकेट कर लेते हैं। डुप्लीकेट करने के बाद इसको जो है थोड़ा सा घुमा देते हैं और घुमाने के बाद हम कंट्रोल डी कंट्रोल डी करके देखिए यहाँ करें तो इस प्रकार से हमारा जो है ये ये देखिए इस प्रकार बन चुका है, ठीक है। और इसमें ही हमको कलर फिल करना है तो हमको क्या करना होता है, स्मार्ट फिल का उपयोग करना होता है। चलिए यहाँ पे हम जो है क्या करते हैं, कलर फिल कर लेते हैं। देखिए यहाँ जो है कलर फिल करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। किसका? कलर, स्मार्ट कलर फिल का। देखिए यहाँ हमने क्लिक करे, देखिए इस प्रकार से हम जो है क्या कर सकते हैं, स्मार्ट कलर कर सकते हैं। ठीक, तो इस प्रकार से आप उपयोग कर सकते हैं स्मार्ट कलर का। तो ये हो गया हमारे फिल टूल, इसको आप विस्तार से देख लेना ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। दूसरा जो होता है हमारा नेक्स्ट एग्जाम, मतलब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो प्रॉपर्टी बार होता है कोरल का, उसके थ्रू टेक्स्ट को फॉर्मेट कैसे करते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं, हम कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए कोई टेक्स्ट हम टाइप कर लेते हैं, जैसे हमने टाइप करे, हम कर लेते हैं यहाँ पे प्रैक्टिकल, ये हमने लिखे प्रैक्टिकल, और पैराग्राफ टेक्स्ट ना लिख के हम आर्टिस्टिक टेक्स्ट लिख रहे हैं। यहाँ देखिए हम जो है इसमें, हाँ अभी हमने बात की थे खंड की, फॉन्ट की, ठीक है, तो हम खंड फॉन्ट का उपयोग कर लेते हैं यहाँ से देखिए, और इसके फॉन्ट के साइज़ को हम इंक्रीज़ कर लेते हैं। चाहे तो बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन जो भी करना है, अलाइनमेंट देना है, सारे काम हम यहाँ से कर सकते हैं, कलर वगैरह ये भी। तो ये हो गया हमारे इसको फॉर्मेटिंग करने का ऑप्शन आप बता सकते हैं, रोटेट करना, ये देखिए इधर उधर जो है रोटेट करना, ये सारे काम हो जाते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखने को मिलेगा, आप एक्सपोर्ट कैसे करते हैं। किसी भी कोरल के अंतर्गत कोई चीज़ आपने बनाए हो, मान लो आपने ये चीज़ बनाए हो, ये दिख रहा है आपको, ये पोस्ट कार्ड मतलब जो आपका लिफाफा वो दिख रहा है, इसको आपने सेलेक्ट करें, फाइल मेनू में गए, एक्सपोर्ट में गए, तो यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन आता है सिलेक्टेड ओनली। अगर आप पूरे पेज को करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, पर आप एक एक को करना चाहते हैं सिलेक्टेड ओनली और एक्सपोर्ट कर दो। जैसे आपने एक्सपोर्ट करे तो एक्सपोर्ट करे तो यहाँ देखिए वही भाग आपका एक्सपोर्ट होगा। किस टाइप में होगा, पीएनजी, आरजीबी, कलर जो बिट होगी वो चौबीस होगी। प्रकार आपने करे ओके, और ऐसे आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जहाँ भी एक्सपोर्ट करें वो दिख जाएगा। तो ये हो गया हमारा एक्सपोर्ट करने का तरीका। चौथा जो क्वेश्चन होता है, लॉक और अनलॉक करने की स्टेप्स बताइए, पेज मतलब आपका कोरल ड्रा में। तो आपने इसको सेलेक्ट करें और आप जो है कहाँ गए, आपको जाना है ये आपके ऑब्जेक्ट में, ऑब्जेक्ट मेनू में जाना है और लॉक, देखिए यहाँ पे लॉक लिखा है, तो लॉक करें तो देखिए यहाँ पे जो सेफ है आपका लॉक हो चुका है। और अगर आप अनलॉक करना चाहते हैं तो यहीं पे गए लॉक में और यहीं अनलॉक ऑल कर दो, तो देखिए अभी अनलॉक हो गया। तो ऐसे आप अनलॉक भी कर सकते हैं। ऐसे अगर क्वेश्चन आए ग्रुप और अनग्रुप करना तो यहाँ कर सकते हैं, ऑर्डर चेंज करना और बाकी की चीज़ें भी मैंने आपको समझाया हूँ कंप्लीट रूप से कंबाइन करना, ये सारी चीज़ें, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि एडोब प्रीमियर में न्यू प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं। तो एडोब प्रीमियर का ट्यूटोरियल भी मिल जाएगा आपको कंप्लीट। तो हम चलेंगे स्टार्ट बटन में और यहाँ लिखेंगे सीधे एडोब, एडोब प्रीमियर, जो भी वर्जन है आपका ऐसे ओपन करोगे, एडोब प्रीमियर स्टार्ट होना शुरू हो चुका है। और जब ये स्टार्ट हो जाएगा तो हम यहाँ जाएंगे फाइल में या न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे, नाम देंगे, लोकेशन देंगे, और अगर ग्राफिक्स है तो ये ऑप्शन सही है, नहीं है तो सेकंड ऑप्शन, और इस प्रकार आप ओके करोगे।
तो ऐसे आप न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करने के स्टेप्स बता देना। बाकी सारी ट्यूटोरियल तो मैंने कंप्लीट बता दिया हूँ, उसको आप देख लेना। आई होप आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ में आए होंगे पूरे। आपके टोटल पंद्रह क्वेश्चन बताया मैंने PGDCA सेकंड के अंतर्गत। DCA सेकंड में आपको मैंने बताया दस क्वेश्चन, ऐसे ही फर्स्ट सेमेस्टर में मैंने बताया हूँ। अगर आपको और कोई दिक्कत है प्रैक्टिकल एग्जाम या मेन एग्जाम की, मेन एग्जाम के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैं कोशिश करूँगा लेकर आऊँगा अभी न्यू वाले, पर फिर भी अगर मैं नहीं ला पाया तो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से देख सकते हैं, कोर्स नोट्स में जाकर PGDCA और PGDCA में जाकर देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के, तो इसमें जाकर आप देख लेना। तो आपको इस प्रकार सारी चीज़ें मैंने बता दिया। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, और वीडियो पसंद आता है तो शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।